इस एपिसोड की शुरुआत में हम लोगों को नाइली को दिखाया जाता है, जो कि अपने मास्टर के घर के पास घूमने के लिए आया था। तभी उसके पास कुछ स्पिरिचुअल एनर्जी आ जाती है, जिसकी वजह से वो अपने पिछले जन्म की कुछ मेमोरी को देख पा रहा था, जहाँ पर उसकी मास्टर उसे कैसे डांट रही थी और साथ ही वह कैसे लू को तंग किया करता था। वह इन सब चीज़ों को अपने आंखों के सामने देख पा रहा था, जिसे देखकर वह थोड़ा सा इमोशनल हो जाता है, क्योंकि उसकी पुरानी यादें ताज़ा हो गई थी। तभी वो अपने मास्टर के घर के पास आ गया होता है, लेकिन नाइली के अंदर इतना ज़्यादा हिम्मत नहीं होता है कि वो अपने मास्टर के डोर को खोले, इसलिए वो बोलता है क्या मुझे इस चीज़ को करना चाहिए। और वो ये बोलकर डोर को नॉक करने ही वाला था, तभी उसकी मास्टर बोलती है नाइली तुम अंदर आ सकते हो, जिसे सुनकर नाइली थोड़ा सा शौक होता है और वो अंदर की ओर चला जाता है, जहाँ पर उसकी मास्टर बैठी हुई थी। तभी मास्टर बोलती है नाइली तुम यहाँ पर बैठ जाओ। इस बात को सुनकर नाइली थोड़ा सा शौक हो जाता है, लेकिन वह हिचकते हुए यहाँ पर बैठ जाता है। तभी उसकी मास्टर उसके लिए चाय को बना देती है और वो नाइली को बोलती है तुम मुझसे यहाँ पर ये सवाल नहीं पूछ सकते हो कि मैं इस जगह पर क्या कर रही हूँ, क्योंकि कुछ बातें हैं जिसके बारे में तुम्हें पता नहीं चलना चाहिए, और अगर तुमने उन सब बातों को मुझसे पूछने की कोशिश की तो मैं तुम्हें उन सब बातों के बारे में नहीं बताऊंगी। इसलिए तुम्हें मुझसे यहाँ पर ऐसे किसी भी सवाल को नहीं पूछना है जो कि मैं तुम्हें नहीं बताना चाहती हूँ, क्योंकि तुम्हें अभी इन सब चीज़ों के बारे में पता नहीं चलना चाहिए, और इसे छोड़कर तुम मुझसे जो भी सवाल पूछोगे उन सब का जवाब देने के लिए मैं तैयार हूँ। इस पर नाइली बोलता है तो सिस्टर इन आप ही बता दीजिए मैं आपसे कैसे सवाल को पूछ सकता हूँ। इस पर इंग बोलती है तुमने यहाँ पर मुझे सिस्टर बोलने की हिम्मत कैसे की, क्योंकि मैं तो तुम्हारी मास्टर हूँ और किसी भी मास्टर के लिए उसके डिसाइपल द्वारा शिष्य बोला जाना एक बहुत ही ज़्यादा अपमानजनक बात मानी जाती है, इसलिए आगे से तुम इस बात का ध्यान रखना। तभी नाइली को अपनी प्रीवियस लाइफ की कुछ बातें याद आने लगती है, जहाँ पर उसकी मास्टर उसे हील कर रही थी और साथ ही वह उसे एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी ट्रेनिंग देती है, जिसकी वजह से नाइली इतना ज़्यादा पावरफुल बन सका है। और साथ ही प्रीवियस लाइफ में नाइली ने दोबारा से मास्टर को सिस्टर बोला था, तब मास्टर ने बोला था तुम मुझे सिस्टर नहीं बोल सकते हो क्योंकि मैं तुम्हारी मास्टर हूँ, क्योंकि यह चीज़ एक मास्टर के लिए बहुत ही ज़्यादा अपमानजनक होती है। सभी हम लोगों को प्रेजेंट का टाइम दिखाया जाता है, जहाँ पर नाइली इन सब बातों को याद कर कर बहुत ही ज़्यादा रोने लगता है और वो बोलता है फाइनली मास्टर आप दोबारा से लौट कर वापस आ गई हो, क्योंकि मैं बहुत ही लंबे टाइम से आपको मिस कर रहा था। इस पर मास्टर बोलती है हेवनली आईज टेक्निक के सीक्रेट बहुत ही ज़्यादा है, जिसकी वजह से तुम्हें शायद से यहाँ पर इल्यूजन हो रहा है और तुमने फिलहाल के लिए इन सब चीज़ों को रियल समझ लिया है। और साथ ही हेवनली आई टेक्निक कुछ पल के लिए नियति को भी बदल सकती है, इसीलिए मैं कुछ देर के लिए तुम्हारे पास आई हूँ और इस चीज़ को करने के लिए मेरे जीवन के पचास सालों का टाइम लग गया है, जो कि कोई मामूली बात नहीं है। इस पर नाइली थोड़ा सा शौक हो जाता है और वो अपने टीचर को बताने लगता है कि आप मुझे फ्यूचर के बारे में पूछ सकते हैं, मैं आपको फ्यूचर के बारे में सब कुछ बता दूंगा कि आने वाले फ्यूचर में आखिरकार क्या क्या होने वाला है। टीचर बोलती है नाइली ये सब एक गेम नहीं है, तुम्हें आगे क्या करना है तुम्हें उन सब चीज़ों के बारे में एक बार सोच लेना चाहिए, क्योंकि मुझे पता है कि रेन गॉड सेक्ट के साथ तुम्हारी फाइट चल रही है। इस पर नाइली भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है और वो बोलता है ये सब कुछ मेरी योजना का पहला कदम है, अगर ये चीज़ सक्सेस हो जाता है तो फ्यूचर में मैं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाऊंगा।
इस पर टीचर बोलती है, नाइली क्या तुम लीडर बनना चाहते हो? तो मैं तुम्हारी सिफारिश किसी पावरफुल एल्डर के पास कर सकती हूँ। इस पर नाइली थोड़ा सा शौक हो जाता है, लेकिन तभी टीचर बताने लगती है कि मेरी छोटी बहन लू यूइन है जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। लेकिन इस बात को सुनकर नाइली थोड़ा सा शौक हो जाता है और वो बोलता है, लू यूइन क्या आपने उसके साथ काम किया है? अगर मुझे मौका मिलता है तो मैं उसे जान से मार सकता हूँ, क्योंकि मैंने अपने प्रीवियस लाइफ में लॉन्गिन सेक्ट के सभी लोगों को जान से मार दिया था और मैं आपसे यहाँ पर वादा करता हूँ कि इस लाइफ में मैं दोबारा से उसे किसी को भी मारने नहीं दूंगा, चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी करना क्यों ना पड़े। लेकिन इस चीज़ में लॉन्ग युआन हम लोगों के रास्ते का कांटा बन सकता है, इसलिए हम लोगों को उसका कुछ करना होगा। इस पर टीचर बोलती है, पिछली लाइफ में हम लोगों को मरने के लिए इसी ने मजबूर किया था और इस चीज़ के पीछे एक कारण है जो कि यह है क्योंकि मैंने अपने मास्टर को जान से मार दिया था। और वो यह बोलकर थोड़ी सी उदास हो जाती है, लेकिन इस बात को सुनकर नाइली थोड़ा सा शौक हो जाता है। तभी टीचर नाइली को बताने लगती है कि फ़िलहाल के लिए मैं तुम्हें इन सब बातों के बारे में अभी नहीं बता सकती हूँ। इस बात को सुनने के बाद नाइली को अपने प्रीवियस लाइफ की कुछ बातें याद आने लगती है, जहां पर उसकी टीचर ने नाइली के ऊपर एक छोटा सा अटैक किया था और वो बोलती है, तुम बहुत ही ज़्यादा स्लो प्रोग्रेस कर रहे हो, अगर ऐसा ही चलता रहा तो तुम फ्यूचर में पावरफुल नहीं बन सकते हो। इस पर नाइली बोलता है, मास्टर आप मुझे हमेशा वाटर की तरह हॉनेस्ट बनने के लिए बोलते हैं, आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बनकर दिखाऊंगा और आज आपको जो कोई भी परेशान करने की कोशिश कर रहा है उन सबको मैं मार डालूंगा, ताकि फ्यूचर में कोई भी आपके साथ पंगा लेने की कोशिश ना करे। इस बात को सुनकर टीचर नाइली को बताने लगती है कि यह दुनिया बहुत ही ज़्यादा बड़ी है और हर कोई इस दुनिया में संघर्ष कर रहा है, इसलिए तुम्हें सबसे अलग बनकर दिखाना होगा, तब जाकर तुम पावरफुल बन सकते हो। और साथ ही तुम्हें पानी की तरह बनना है, क्योंकि पानी हमेशा ही अपना रास्ता खुद बना लेता है। इस पर नाइली भी हाँ बोलता है। तभी हम लोगों को प्रेजेंट का टाइम दिखाया जाता है, जहाँ पर नाइली मास्टर को ग्रीट कर कर दोबारा से अपने सेक्ट की ओर जाने लगता है। तभी टीचर हम लोगों को बताने लगती है कि मुझे नहीं पता है कि मैं दोबारा से नाइली के साथ मिल सकती हूँ या नहीं, क्योंकि मेरे पास इतने दिनों का टाइम नहीं बचा है। इधर हम नाइली को देखते हैं जो कि अपने मन में यू सन जंग के इनर सेक्ट के बारे में सोच रहा था कि इसमें दिन प्रतिदिन डिसाइपल की संख्या बढ़ती जा रही है, इसलिए मुझे जल्द से जल्द डेस्टिनी लिस्ट को देखना होगा। और वो ये बोलकर नीचे की ओर जाने लगता है, लेकिन तभी हम लोगों को लॉन्ग को दिखाया जाता है जो कि इस जगह पर आ जाती है, जिसे देखकर नाइली बोलता है आखिरकार ये इस जगह पर क्या कर रही है। तभी लॉन्ग नाइली को बताने लगती है कि मैं यहाँ पर किसी को ढूंढ रही हूँ। और लॉन्ग के यह बोलने के साथ ही हम लोगों का यह एपिसोड हो जाता है खत्म। अगर आप लोगों को एपिसोड पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को like. Thank you for watching.